जय हिंद साथियों, फिलहाल एक न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है और ये न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है। आप देख सकते हो इस न्यूज़ को कि तमाम अखबार, जितने भी अखबार और जितने भी पत्रकार हैं सब इस न्यूज़ को कवर कर रहे हैं। और ये आप देख सकते हो नंबर वन ट्रेंडिंग पे चल रही है। और ये न्यूज़ है एक जो टाइटैन नाम की सबमरीन है उसकी न्यूज़ है, जिसमें कि पांच बड़े बिजनेसमैन लापता हो गए हैं। और इस न्यूज़ में आप देख सकते हो तमाम मतलब इसमें जो पूरी दुनिया भर है उसके अखबार इसे कवर कर रहे हैं। और जो ये सबमरीन है ये समुद्र में लापता हो गई है और इसमें कोई मामूली लोग नहीं थे, इसमें जो चार बड़े उद्योगपति थे और उनके साथ ही एक जो ये सबमरीन है इसका कर्मचारी था। तो ये पूरी पनडुब्बी लापता हो गई है और इनकी तलाश बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से इनकी तलाश की जा रही है, क्योंकि इनमें चार बड़े उद्योगपति शामिल है और उनकी समुद्र में रह रहकर आवाज़ें आ रही है, लेकिन उन तक पहुंचा नहीं जा पा रहा है। अभी तक तीन दिन हो गए इसे लापता, जो ये पनडुब्बी है इसे तीन दिन हो गए लापता हुए और इनकी समुद्र में आवाज़ें आ रही हैं रह रह कर हर आधे घंटे के अंदर इनकी आवाज़ आती है, लेकिन अब तक इन तक पहुंचा नहीं जा सका है। और ये जो पनडुब्बी है ये रविवार को निकली थी। आप ये देख सकते हो कि हर तीस मिनट में आ रही आवाज़ें, 2000 किलोमीटर के एरिया में रेस्क्यू, लेकिन पनडुब्बी का सुराग नहीं, खतरे में है पाँच जाने, यानी कि 2000 किलोमीटर के एरिया में रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया है, लेकिन अब तक फिर भी इसका कोई पता नहीं चला है इस पनडुब्बी का। और इसमें चार बड़े उद्योगपति हैं जिनकी जान खतरे में है, इस कारण इन्हें उद्योगपतियों को ढूंढा जा रहा है, लेकिन फिलहाल ये पनडुब्बी का सुराग नहीं मिला है। तो चलिए देखते हैं पनडुब्बी समुद्र में क्या लेने गई थी। अटलांटिक महासागर में रविवार को एक पनडुब्बी लापता है और titanic पर्यटक पनडुब्बी की तलाश तमाम कोशिश की जा रही है। इस जो इस बीच पता चला है रेस्क्यू टीम को, उसमें यह हो रहा है कि हर आधे घंटे के अंतराल पर कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही है समुद्र के अंदर, यानी कि हर आधे घंटे के अंदर समुद्र के अंदर से कुछ आवाज़ें आ रही है, लेकिन अब तक पता नहीं चला है कि वो आवाज़ें किसकी है और वो आज वो आवाज़ आ रही है वो आवाज़ क्या इन व्यक्तियों की ही है। और जो समुद्र की पनडुब्बियाँ है वहाँ पे जो वो अल्ट्रासाउंड की जो तकनीक आती है तो उसे सोनार प्रणाली को अपनाया गया है। तो सोनार जो मशीनें हैं वहाँ पे लगाई गई है, लेकिन अब तक इन तक नहीं पहुँचा गया है। पनडुब्बी में सवार है पांच लोग, जिनमें मैंने बताया था एक ब्रिटिश व्यवसायी है हामिस, जो कि बहुत बड़े व्यवसायी थे, व्यापारी थे। एक दूसरे ब्रिटिश पाकिस्तानी व्यवसायी है जिनका नाम है शाहजादा दाऊद और उनके बेटे एक सुलेमान है, और उसके साथ ही एक फ्रांसीसी खोजकर्ता हैं जिनका नाम है पॉल हेनरी नार्गोलेट और ओशियन गेट संस्था के मुख्य कार्यकारी स्टोकन है, यानी कि स्टोकन रक्स जो ओशियन संस्था है, ये ओशियन संस्था इन्हें लेके जाती है समुद्र में, यानी titanic जहाज़ का मलबा दिखाने के लिए। और ये आप देख सकते हो ये titanic जहाज़ है, इसे देखने के लिए ये जो चार बड़े व्यवसायी हैं ये गए हैं और इन्हें दिखाने के लिए जो ओशियन गेट संस्था है उसका जो एक कर्मचारी था वो पनडुब्बी में बैठ के गया है और इस पनडुब्बी को यहाँ पे लेके गया है। और ये पनडुब्बी जहाँ जैसे ही ये पनडुब्बी के पास में मतलब समुद्र से निकलते हैं तो निकलने के बाद में ये पनडुब्बी लापता हो जाती है और ओशियन गेट संस्था से इनका संपर्क टूट जाता है। titanic जहाज है, इसका मलबा समुद्र में बारह हजार फीट की गहराई पर है, बारह हजार पाँच सौ फीट की गहराई पर है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हो बारह हज़ार पाँच सौ फीट की गहराई क्या होती है समुद्र में। इस गहराई तक पहुंच पाना बहुत ही कठिन है। इस तक जो पनडुब्बी जाती है वो एक विशेष विशेष प्रकार की पनडुब्बी होती है, क्योंकि इतनी गहराई में समुद्र का पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा रहता है कि अगर इसमें नॉर्मल पनडुब्बी भेजी जाए तो वो पनडुब्बी क्रैश हो जाए, यहाँ तक नहीं जा पाए, क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है पानी का। यहाँ पे तीस मिनट के अंतराल पर सुनाई दे रही है आवाज़, आप देख सकते हो वही है। यहाँ पे सोनार प्रणाली की अपना ली गई है, यानी सोनार जो यंत्र है उनकी तैनाती की गई है ताकि इन आवाज़ों को कैच कर सके। और भारी मात्रा में इन सोनार मशीनों को यहाँ पे लाया गया है, क्योंकि वे सोनार मशीनें क्या करेगी, आवाज़ को कैच करेगी, आवाज़ कहाँ से आ रही है। और ये आवाज़ें समुद्र में रह रह कर सुनाई देती है हर आधे घंटे के अंतराल पे, यानी कि आधे घंटे बाद ये आवाज़ें सुनाई देती है। इतनी देर में ये आवाज़ें क्यों सुनाई देती है? आप ये अंदाज़ा लगाओगे कि कोई इंसान होता तो तुरंत आवाज़ें देता ही रहता, आधे घंटे बाद ही क्यों देता। देखिए समुद्र में ऐसा होता है कि समुद्र काफ़ी गहरा है, तो जैसे वो आवाज़ करेंगे तो जो ये मशीनें इन तक आवाज़ आधे घंटे बाद आकर पहुंचती है, क्योंकि बारह हज़ार की फीट कोई मामूली गहराई नहीं है, बहुत ही गहराई है। और इसे देखने गए थे titanic जहाज़ को। अगर आपको नहीं पता है titanic जहाज़ क्या होता है तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो की लिंक है, वो आप देख लेना। मैंने पिछले इस चैप्टर में इसके बारे में बताया था एक दिन titanic जहाज़ के बारे में, जिसमें कि हज़ारों लोग मारे गए थे और ये जहाज़ ओशियन जो सागर है उसमें डूब गया था और ये विश्व का सबसे बड़ा जहाज़ था। तो चलिए आगे देखते हैं इसके बारे में। ये आप देख सकते हो टाइ वो titanic पर्यटक पनडुब्बी को लापता हुए तीन दिन हो गए, यानी कि रविवार को निकली थी और आज तीन दिन हो गए, लेकिन अब तक इसका कोई पता नहीं चला है। जो जब ये पहले दिन ही निकली थी उस दिन इसका संपर्क टूट गया था। वही बात हो गई जैसे ये देखने गई थी किसे, titanic जहाज़ को, जो कि खुद डूब गया था, उसमें हजारों लोग मारे गए थे, और ये देखने गए उसको, यानी कि titanic जहाज़ की डूबने का रहस्य का पता लगाने गई थी ये, लेकिन ये खुद ही लापता हो गई, क्योंकि इतनी गहराई पे है titanic जहाज़ का मलबा कि वहाँ तक पहुँच पाना बहुत ही मुश्किल है, वापस आना तो दूर की बात है, वहाँ तक पहुँचना ही एक चुनौती है। इस पनडुब्बी में पाँच लोग सवार थे। ये लोग titanic का मलबा देखने निकले थे। पानी के भीतर विजिबिलिटी बेहद कम है, यानी कि पानी के अंदर मैंने बताया कि बारह हज़ार की फीट पर विजिबिलिटी कहाँ पे रहेगी भाई, बारह हज़ार की गहराई की फीट पे तो बिल्कुल अंधेरा रहेगा। मंगलवार तक के अपडेट के मुताबिक महासागर के भीतर 1970 किलोमीटर के दायरे में रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया है, लेकिन उनका कुछ पता नहीं चला। मौसम खराब होने की वजह से रेस्क्यू टीम को चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। titanic का मलबा समुद्र में 12,500 फीट नीचे है, 12,500 फीट नीचे है, देख लो आप।
इसके मलबे तक पहुंचना आसान नहीं है। पानी के प्रेशर की वजह से सी क्राफ्ट के क्रैश होने का खतरा रहता है। जो पनडुब्बियाँ जाती है वहाँ तक इनका क्रैश होने का बहुत ज़्यादा खतरा बढ़ जाता है। बारह हज़ार पाँच सौ फीट के नीचे से आपको पता होगा कि समुद्र के नीचे जैसे जैसे आप नीचे जाते जाओगे तो समुद्र का पानी का प्रेशर बढ़ता जाएगा और अगर आप जो गोताखोर होते हैं वो समुद्र के नीचे जा ही नहीं पाते, क्योंकि वहाँ तक इतना प्रेशर बढ़ जाता है कि इंसान की मतलब मौत हो जाए वहाँ तक पहुँचने पर। तो इस कारण बहुत ही भारी जो पनडुब्बी होते हैं मजबूत पनडुब्बी में बैठ के जाते हैं। तीस घंटे का बचा है इनके पास ऑक्सीजन। जो इस पनडुब्बी में पांच लोग सवार है, तो इस पनडुब्बी में जो चारों तरफ से इसे सील करके भेजा गया था और इस पनडुब्बी को जैसे चारों तरफ से सील करके भेजा गया था ताकि बाहर से इसमें ना तो ऑक्सीजन आ सकती है ना ही बाहर इसमें ऑक्सीजन जा सकती है, क्योंकि पानी के अंदर रहेगी। तो अगर चारों तरफ से बिल्कुल सील नहीं किया गया होता तो इसमें पानी भर जाता और उन लोगों की वैसे ही मौत हो जाती। इस कारण इसे चारों तरफ से सील किया गया था और इसमें ऑक्सीजन भर के भेजी गई थी। तो देखते इस अपडेट के बारे में। बताया जाता है कि पनडुब्बी में डेढ़ घंटे की यात्रा के बाद उससे कॉन्टेक्ट टूट गया। जो पनडुब्बी है तो डेढ़ घंटे की यात्रा के बाद ही इससे संपर्क टूट गया था। वे titanic जहाज तक पहुंचने की जिद्दोजहद में आज आधा रास्ता पार कर चुके थे, यानी कि आधा रास्ता पार कर चुके थे वो। रेस्क्यू टीम के लिए बड़ी चुनौती चुनौती ये है कि पनडुब्बी में ऑक्सीजन समाप्त होने से पहले उन्हें किसी भी हाल में ढूंढकर बाहर निकालना होगा। ऑक्सीजन समाप्त होने से पहले निकालना होगा उन्हें। रविवार को एक एक बजे, यानी कि रविवार को दोपहर एक बजे छियानवे घंटे का ऑक्सीजन स्टोर कर समुद्री यात्रा पर निकला था। ये पनडुब्बी है जो रविवार को एक बजे निकली थी, छियानवे घंटे का ऑक्सीजन लेके निकली थी। ये कितने घंटे का? छियानवे घंटे का ऑक्सीजन ले, लेकर निकली थी। इसमें सवार लोगों के पास सिर्फ तीस घंटे का ऑक्सीजन बचा है। छियानवे घंटे के ऑक्सीजन में से सिर्फ अब तीस घंटे का ऑक्सीजन बचा है। दुनिया भर से रेस्क्यू एक्सपर्ट को बुलाया, मौके पर बुलाया गया है और अत्याधुनिक तकनीकों के साथ उनकी तलाश जारी है। अगर इन तीस घंटों में नहीं बचाया जाता है इन्हें तो इन्हें बचा पाना बहुत ही मुश्किल है। अगर ये पनडुब्बी खुद भी बाहर आ जाती है तो भी ये लोग नहीं बच पाएंगे, क्योंकि इस पनडुब्बी को चारों तरफ से सील किया गया है। और ये पनडुब्बी मान लो समुद्र के किसी भी किनारे पे आ जाती है बाहर तो भी ये लोग नहीं बच पाएंगे, क्योंकि ये जो ये पनडुब्बी है इसे चारों तरफ से सील किया गया है और ये लोग खुद बाहर नहीं निकल सकते, क्योंकि बाहर से इसे सील किया गया है और बाहर से इसे जब कोई खोलेगा तभी ये लोग बाहर निकल पाएंगे और ये लोग बाहर नहीं निकल पाएंगे तो वे ये लोग वैसे ही मर जाएंगे, क्योंकि अंदर ऑक्सीजन जाएगी नहीं। समुद्र के बाहर आ जाएगी ये पनडुब्बी तो भी ऑक्सीजन नहीं जाएगी, जब इसे बाहर से खोला जाएगा तभी ऑक्सीजन जाएगी। इस कारण अब रेस्क्यू टीम के पास बड़ी चुनौती है कि तीस घंटे के अंदर अंदर इन्हें ढूंढना होगा, अन्यथा ये लोग वैसे ही मर जाएंगे, फिर इन्हें ढूंढने का कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। इस कारण रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत तेज़ी से कर दिया गया है। ये आप देख सकते हो, ये रेस्क्यू ऑपरेशन है और ये आप देख सकते हो titanic जहाज़ था, उस समय का सबसे बड़ा जहाज़ था ये विश्व का, जो कि अपनी पहली यात्रा पर ही, जो अपनी फर्स्ट यात्रा है उसमें ही ये जहाज़ डूब गया था। पहली यात्रा में ये जहाज़ डूब गया था जिसमें हजारों लोग मारे गए थे।
जो ये titanic जहाज़ है, इसके वीडियो की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप यहाँ पे जाके देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है इसकी, ये वीडियो देख सकते हो। बहुत ही बड़ी घटना है ये और बहुत ही भयानक घटना है, इसे आप देख सकते हो। ये titanic जहाज़ है और इस प्रकार पनडुब्बियाँ इसे देखने जाती है, जहाँ पे इस प्रकार लाइटों का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल अंधेरा रहता है। बारह हज़ार पाँच सौ फीट की गहराई पर है ये titanic जहाज़ का मलबा, आप देख सकते हो। और ये तमाम अखबारों की हेडलाइनिंग है, आप देख सकते हो इसे। और ये जो titanic जहाज़ है, ये titanic जहाज़ की कुछ तस्वीरें हैं जो कि इससे पहले जो पनडुब्बियाँ जाती थी देखने, वो इसे देख पाती थी। और जो ये पनडुब्बियाँ इसे देखने जाती है, इनका जो आप खर्चा देख के चौंक जाओगे। यहाँ पे एक व्यक्ति का खर्चा दो करोड़ आता है। इस पनडुब्बी को जब देखने जाते हैं तो एक व्यक्ति का खर्चा कितना आता है, दो करोड़ का, इतनी गहराई पे है। तो ये इसके बारे में अपडेट थी। जैसे कोई इसके बारे में अपडेट आएगी मैं आपको तुरंत बता दूंगा। तो फिलहाल अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही इस वीडियो को लाइक करना, ठीक है। धन्यवाद।